हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे प्याज के पकौड़े, वो भी एक अलग तरीके से। यहाँ पर मैंने कटे हुए लंबे लंबे कट करके प्याज ले लिए हैं और उसके साथ मैंने एक आलू भी कट किया है, वो भी बिल्कुल बारीक बारीक। और यहाँ पर मैंने मिक्सी में डालने के लिए लिए है सूखी रेड मिर्ची, यहाँ पर देखिए, और एक अदरक का टुकड़ा, इसको मैंने छील के ले लिया है। अब इसको मिक्सी में इसका अच्छे से मिक्सचर बना लूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के। अब आप देख सकते हो कि मैंने इसका मिक्सचर बना लिया है अच्छी तरह से, क्योंकि मैं दूसरी रेड चिल्ली नहीं डालूँगी, सिर्फ यही डालूँगी। और आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें मैंने ये पेस्ट डाल दिया है, क्योंकि इससे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। और मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। बेसन आप बेसन आप उस हिसाब से लीजिएगा जितने आपके प्याज होंगे। पहले यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डाला है बेसन और फिर साथ ही साथ मुझे जितनी ज़रूरत पड़ेगी मैं उतना डालते जाऊँगी। अब मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हो कि जो प्याज है वो बाद में बिल्कुल एक एक अलग हो जाता है। जब हम लंबे लंबे कट करेंगे प्याज को तो ऐसे जो पकौड़े हैं वो हमारे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सूखे मसाले। पहले लिए मैंने हल्दी, थोड़ी सी अजवाइन, और यहाँ पर मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर। अजवाइन अगर आप खाते हो तो डाल सकते हो, नहीं तो ये ऑप्शनल है। धनिया पाउडर तो डालना ही डालना है। और यहाँ पर नमक डाल देती हूँ जितना हम खाते हैं, आप भी उसी हिसाब से डालिएगा। आप देख सकते हो कि ये मसाले मैंने डाल दिए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला, वो भी अगर आप खाते हो तो डालो, नहीं तो ऑप्शनल है। अब इसको मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी, क्योंकि जब हम प्याज में नमक डालते हैं ना तो ये बैटर थोड़ा सा पतला हो जाएगा, इसलिए मैं बेसन जो जितनी मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैं बाद में डालूँगी। अब मैं थोड़ा थोड़ा बेसन इसमें डालती जाऊँगी, इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप देख सकते हो कि इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला, सिर्फ मैंने जो प्याज और एक आलू कट किया था उसको अच्छी तरह से धोया हुआ था, क्योंकि नमक डालने से प्याज में से ही पानी निकल आता है, इसलिए हमको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, ना ही ज़रूरत पड़ेगी। अब इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी ताकि जो बेसन है वो हमारा पूरे प्याज में लग जाए।
थोड़ा सा बेसन मैंने और डाल लिया है और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसको मैंने मिला लिया है अच्छी तरह से। अब मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है, जिसको मीठा सोडा बोलते हैं, वो डाला है, क्योंकि उससे जो प्याज के पकौड़े हैं वो हार्ड नहीं बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे। अब हमारा बैटर है जो बिल्कुल तैयार हो चुका है और यहाँ पर मैंने और ना ही रिफाइंड ऑयल लिया है और ना ही मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है जो हमारा घी होता है, जो रोटी पर लगाने के लिए हम यूज़ करते हैं, वो लिया, क्योंकि इसमें आप एक बार पकौड़े बना के देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। पहले मैंने छोटा सा पकौड़ा डाल के देखा है कि इसका मतलब फ्लेम कितनी हो गई है, कितना गर्म है, क्योंकि अगर हम एकदम से डाल देंगे नहीं तो जल सकते हैं, नहीं तो अगर ठंडा होगा हमारा घी तो अच्छे नहीं बनेंगे। यहाँ पर देखिए जो हमारा टेम्परेचर है घी का वो बिल्कुल सही हो गया है। यहाँ पर मैं जो पकौड़े हैं वो डाल रही हूँ। आपको जितने बड़े चाहिए आप डाल सकते हो। यहाँ पर पहले मैं छोटे छोटे डाल रही हूँ, क्योंकि जो पहले हम पकाते हैं उससे हमें टेम्परेचर इतना नहीं पता होता कि हमारा कितना है घी का या ऑयल का। अब मैं उस जो पहले मैंने डाला था उसको निकाल दूँगी, क्योंकि वो जल जाएगा। उससे क्या होगा कि जो बाकी पकौड़े हैं वो भी अच्छे नहीं बनेंगे। यहाँ पर ना आपको इसको धीमी आंच पर ही पकाना है ताकि ये अंदर से अच्छी तरह से पक जाएं, नहीं तो सिर्फ बाहर बाहर से पक जाएंगे, अंदर से नहीं पकेंगे अच्छी तरह से। इसलिए आपको इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। आप देख सकते हो साइड वाले पकौड़े हैं वो जल्दी इसलिए पक गए हैं क्योंकि जो आ, हमारा घी था वो बहुत ज़्यादा गर्म था पहले, इसलिए वो पहले पक चुके हैं। उसको मैं निकाल भी पहले ही दूंगी ताकि ये दूसरों के साथ जल ना जाए, इसलिए मैं उनको पहले ही निकालने की कोशिश करूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं इनको सिर्फ धीमी आंच पर ही पका रही हूँ।
आप आप ना एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। आप चाहो तो इसमें कोई भी आप सब्ज़ियाँ भी डाल सकते हो लंबी लंबी कट करके, जैसे कि हम कैरेट हो गई, गाजर जिसको बोलते हैं, वो भी डाल सकते हो, शिमला मिर्च भी डाल सकते हो, पत्ता गोभी भी डाल सकते हो, और उसको आप कद्दूकस करके डाल सकते हो। और जो कद्दू होते हैं हमारे, उसको भी आप कद्दूकस करके डाल सकते हो। आप पहले मेरी वीडियो में आपको, आप देखना कि मैंने कद्दू के भी पकौड़े बनाए थे, जैसे हम कोफ्ते बनाते हैं वैसे ही बनाए थे, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप देख सकते हो कि जो मैंने पहले डाले थे पकौड़े वो बन चुके हैं, अब मैं दूसरी बार डाल रही हूँ। अब मैं ना चम्मच से डाल रही हूँ, थोड़े से बड़े ही डाल रही हूँ। पहले मैंने छोटे छोटे बनाए थे, अब बड़े डाल रही हूँ। अब आप देख सकते हो कि मैंने जो आँच है वो धीमी कर दी है ताकि ये जले ना, और धीमी आंच पर ही हम इनको पकाएंगे। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे। जो हम रेड मिर्ची वैसे डालते हैं पिसी हुई, उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता जो हम बाज़ार से ख़रीदते हैं। जो हम घर में सुखा के उसको पीस के डालते हैं ना, आप एक बार ट्राई करो ज़रूर करके देखिएगा। चाहे आप पकौड़ों में डालो, दाल में डालो, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, उससे पूरा टेस्ट ही चेंज हो जाता है। ऐसे ही आप गोभी के भी बना सकते हो, मैं आपको एक दिन बना के दिखाऊंगी गोभी के पकौड़े भी। प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि अगर कोई भी वीडियो आती है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाता है। आप देख सकते हो कि एक साइड से पूरे पक चुके हैं, अब नीचे से पक रहे हैं। इनको अच्छी तरह से पका लूँगी, लगभग पक ही चुके हैं। अब इनको मैं निकाल लूँगी, क्योंकि जब हम घी में बनाते हैं तो आप देख सकते हो कि घी उतना ही पड़ा है। अगर आप ऑयल में पकाओगे तो ऑयल बहुत ज़्यादा चला जाता है पकौड़ों में। अब यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने सॉस के साथ, टमाटो सॉस के साथ यहाँ पर सर्व किया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा अपने घर पर।